आज के हमारे इस video का topic difference between electrician and electrical technician, मतलब कि electrical technician और electrician में क्या अंतर होता है। दोस्तों आज का जो यह टॉपिक है, यह टॉपिक इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी होने वाला है, क्योंकि अगर हम कहीं पे इलेक्ट्रिकल फील्ड में वर्क कर रहे हैं या इलेक्ट्रिकल फील्ड की पढ़ाई कर रहे हैं और आगे जाके उसमें वर्क करेंगे तो उस समय हमें पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रिकल के अंदर किस किस तरीके से डिपार्टमेंट को बांटा जाता है, जिसमें से सबसे जो कॉमन है वो है electrician और technician, और यह दोनों ही लगभग लगभग सुनने में सेम ही लगता है। इसी वजह से कई बार इससे जुड़े काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन हमारे मन में पैदा हो जाते हैं। साथ ही साथ इस तरीके का सवाल हमसे interview में पूछे जाने के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो आखिरकार इन सभी चीज़ों का जवाब क्या है, वही आज के छोटे video के अंदर हम जान लेंगे। तो बिना ज़्यादा देरी करे video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों इस टॉपिक से रिलेटेड सबसे पहला पॉइंट आपको यह ध्यान रखना है कि कहीं पर अगर आपके सामने technician वर्ड उपयोग में लिया जा रहा है या फिर आपके सामने electrical technician वर्ड उपयोग में लिया जा रहा है, ये दोनों ही अगर इलेक्ट्रिकल फील्ड से रिलेटेड बात करें तो ये दोनों ही हमारे पूरी तरीके से सेम है, इनमें कोई भी अंतर नहीं है। हम electrical technician को शॉर्ट में technician नाम से बुला लेते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक मिस्टेक हमसे यह होती है कि हम electrical technician और electrician दोनों को सेम ही समझ लेते हैं। हम में से कुछ लोग इस तरीके से जवाब देते हैं कि हमारा जो electrician वर्ड है, यह electrician वर्ड इलेक्ट्रिकल और technician इन दोनों को कंबाइन करके बनाया गया है। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Electrician हमारी एक अलग पोस्ट होती है और electrical technician एक अलग पोस्ट होती है। दोस्तों इस सवाल का जवाब आप कुछ इन लाइनों से समझ सकते हो। सबसे पहली लाइन यहाँ पे यह लिखिए, while electrician and electrical technician both work in electrical system but they have different responsibilities. मतलब कि जो हमारे electrical technician होते हैं और जो हमारे electrician होते हैं, ये दोनों ही हमारे इलेक्ट्रिकल सिस्टम में ही काम करते हैं, लेकिन इन दोनों की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, जो काम जो इन्हें करना होता है, वो पूरी तरीके से अलग-अलग होता है। अब दोस्तों इसके बाद में हम नेक्स्ट ये जान लेते हैं कि आखिरकार इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, मतलब कि हमारा electrician का क्या काम होता है, और उसके बाद में हम जान लेंगे कि electrical technician का क्या वर्क होता है। अगर दोस्तों हम सबसे पहले electrician के वर्क की बात करें कि उनकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो यहाँ पे साफ लिखा हुआ है most of the time install electrical power system, electrical equipment and pulls wire. मतलब कि हमारा जो electrician का जो मोस्टली काम होता है, जो उन्हें मुख्य तौर पे करना होता है, वो हमारा इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम को इंस्टॉल करना होता है। यानी कि हमें कहीं पे भी पावर को भेजना है किसी भी लोड को चलाने के लिए, इसी के साथ साथ हमारे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को पावर देने का काम, हमारे वायर्स को खींचने का काम, वायर को पुल करने का काम, इस तरीके के सभी काम मुख्य तौर पे हमारे electrician को करने होते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक और लाइन लिखी है जो कि है sometimes troubleshoot the electrical problem. मतलब कि electrician के मुख्य काम तो यही होते हैं, लेकिन इसके अलावा कई केसेस में कभी समटाइम्स मतलब कभी-कभी उन्हें इलेक्ट्रिकल की प्रॉब्लम को ट्रबल शूट भी करना पड़ सकता है। इलेक्ट्रिकल की प्रॉब्लम ट्रबल शूट का मतलब जैसे कि हमारी कोई मशीन है, उस मशीन के अंदर किसी भी तरीके से कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो उस मशीन में जो भी इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड प्रॉब्लम आई है उसे सही करने को हम ट्रबल शूट करना बोलते हैं। तो यहाँ पर सेम यही बात लिखी हुई है कि electrician के जो काम होते हैं वो तो मुख्य तौर पर यही होते हैं जो मैंने आपको पहले बताया। इसके साथ में उन्हें कई केसेस में इलेक्ट्रिकल की प्रॉब्लम को ट्रबल शूट भी करना होता है, मतलब कि हमारी मशीन से प्रॉब्लम को ढूंढकर उसे सही करना भी होता है। लेकिन इसके बाद में अगर हम electrical technician के काम की बात करें कि electrical technician का जो काम होता है वह most of the time troubleshoot electrical problem, मतलब कि हमारा जो electrical technician होता है इसका मोस्ट जो काम होता है, जो मुख्य काम होता है वो हमारी किसी भी मशीन में आई गड़बड़ी को, किसी भी मशीन में आई प्रॉब्लम्स को उसे ढूंढकर उसे खत्म करना होता है। इसके अलावा यहाँ पर लिखा है sometimes install electrical utility equipment and pulls wire, मतलब कि मशीन के ट्रबल शूट के अलावा इनसे कई बार इलेक्ट्रिकल यूटिलिटी इक्विपमेंट को भी इंस्टॉल कराया जाता है और साथ ही साथ पुल्स वायर का भी काम इनको होता है। मतलब कि दोस्तों अगर आप इसे थोड़ा सा प्रैक्टिकल तरीके से देखें इंडस्ट्री के अंदर, तो हमारा जो electrical technician जो होता है ना वो एक तरह का हमारा जूनियर इंजीनियर होता है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसे जूनियर इंजीनियर। अब जूनियर इंजीनियर के काम क्या होते हैं आप सभी को पता है। जूनियर इंजीनियर का काम होता है हमारी मशीन में कोई भी फॉल्ट आया तो वो फॉल्ट उस जूनियर इंजीनियर को ढूंढना होता है और ढूंढ कर उसे सही करना होता है। अगर उससे वो फॉल्ट सही नहीं होता तो वह अपनी हाई पोस्ट वाले इंजीनियर को बुलाता है और उनकी मदद लेके वो उस फॉल्ट को ढूंढता है। लेकिन इसके अलावा अगर कभी हमारे जो electrician होते हैं वो electrician हमारे छुट्टी पे है या फिर हमें कहीं पर ज़्यादा electrician की रिक्वायरमेंट है तो उस समय हमारे जूनियर इंजीनियर का काम होता है वह होता है हमारे पुल्स वायर और इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को इंस्टॉल करना। मतलब कि जो हमारा electrician का काम होता है वह भी हमारे जूनियर इंजीनियर को करना पड़ता है अगर उनकी कभी जरूरत पड़ी तो। इसके अलावा दोस्तों electrician के काम में जस्ट इनका अपोजिट था। electrician का जो मेन काम होता है वो हमारे इंस्टॉल करना होता है पावर सिस्टम को और साथ ही साथ इक्विपमेंट को चलाना, इन सबसे रिलेटेड होता है। लेकिन कई बार ये भी हमारे इलेक्ट्रिकल की प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। आखिरकार ये पॉइंट यहाँ पर कैसे आ गया? तो जैसा कि हम सभी को पता है अगर हम किसी भी मशीन पर कई टाइम से एक electrician की पोस्ट पे काम कर रहे हैं तो हमको वहाँ का एक्सपीरियंस हो जाता है कि उस मशीन में किस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है और वहाँ के electrician भी उसे बेस्ट तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो इसलिए अगर कभी जूनियर इंजीनियर या electrical technician नहीं होता है तो उस समय electrician का काम उस मशीन की प्रॉब्लम को सॉल्व करना भी होता है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से मैंने आपको प्रैक्टिकल और थोड़ा थ्योरिकल दोनों ही तरीके से आज के इस टॉपिक को क्लियर करा होगा। अगर आपको यह video अच्छा लगा है तो प्लीज इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति आप इलेक्ट्रिकल मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो आप इंजीनियर पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।